हे गाइस, आज हम बात करने वाले हैं GATE exam की। मंथ ऑफ फेब में आपका GATE exam है, फरवरी में GATE exam होगा। अभी तक ये तीन चार एग्जाम हो चुके हैं। It's a new exam, last moment है और बहुत सारे स्टूडेंट्स कंफ्यूज हैं GATE 2024 English Literature में एक्चुअली पढ़ना क्या है। So this is a crash course और मैं आपकी हेल्प करने वाला हूं। आपको यहाँ पे जो जो चीजें इंपॉर्टेंट हैं, जो जो चीजें आपको पढ़नी चाहिए वो मैं आपको सारी बताने वाला हूं। The most important thing is that I have qualified GATE for two times. जब GATE सबसे पहले अनाउंस हुआ था तब, उसके बाद जो हुआ वो, बीच में एक चीज मैं आपको और बताना चाहूंगा कि कंफ्यूजन आया था that what is the syllabus of GATE and NET. 70% syllabus same है। British history, Indian literature, criticism, theory, ये सब सेम है। But again GATE exam is for graduation students, graduation aptitude test in engineering. क्या आप जानते हो कई बार बड़े-बड़े एक्सपर्ट भी GATE क्वालिफाई नहीं कर पाते। The reason behind this is negative marking. GATE exam में there are so many questions which are MCQs, then there are so many questions which are MSQs. What is MSQs? The MSQ questions actually created issues, multiple selective questions and answers. So here we have multiple choice questions, here we have multiple selections. Means आपको 8-10 ऑप्शन मिलेंगे और आपको बोलेंगे इनमें से कौन से 4 ऑप्शन सही हैं, उनको पिक करो। मैक्सिमम स्टूडेंट्स ने यहां पे गलती की है, क्योंकि किसी भी राइटर या किसी की बुक के बारे में आपको 2 पॉइंट कंफर्म पता हो सकते हैं, 3 पता हो सकते हैं, लेकिन अगर 10 में से 5 कंफर्म पॉइंट चुनने हो और उनमें से 2 पॉइंट ऐसे हो जो राइटर की पर्सनल लाइफ पे हो, कोई भी गलती कर सकता है। फॉर एग्जाम्पल एक क्वेश्चन में आ जाएगा, Kamala Das is an Indian writer, okay. Kamala Das ने लिखा है my story, invitation, sunshine cat, okay. Kamala Das की शादी 21 साल की उम्र में हुई थी। अब बड़े से बड़ा राइटर, रीडर कोई भी हो, सबको तो कंफर्म नहीं होता कि कमला दास की शादी कब हुई या नहीं हुई। एक गलत सिलेक्शन और आपका नेगेटिव मार्किंग आपको नुकसान दे देता है। इसलिए GATE की क्लासेस के लिए बहुत सारे बच्चे हमारे पास आते हैं माइनस मार्किंग से बचने के लिए। माइनस मार्किंग, नेगेटिव मार्किंग दोस्तों कोई खतरनाक चीज नहीं है, खराब चीज नहीं है। मुझे लगता है कि नेगेटिव मार्किंग सबसे बेहतरीन चीज है। जानते हैं क्यों? रट्टा मार के आना, मगअप करके आना, तुक्के मारना, ऐसे जो स्टूडेंट्स होते हैं जो जिन्होंने नॉलेज नहीं ली है, पढ़ाई नहीं की है, किताब को ठीक से पढ़ा तक नहीं है, बस रट्टा मारा, कहीं से कोई प्रिंट आउट उठाया, रट दिया, ये बच्चे नेगेटिव मार्किंग में फंस जाते हैं। नेगेटिव मार्किंग एक भंवर जाल है। मैंने ऐसे बहुत सारे बच्चे देखे हैं जिनको पेपर बहुत अच्छे से आता था, लेकिन 10 क्वेश्चन गलत कर दिए और बाकी की मार्क्स भी खराब हो गए। इसलिए आपको ध्यान रखना है, जब आप पढ़ोगे तो आपको सबसे ज्यादा ध्यान देना है literary theory पे। ये जितने भी नए स्टूडेंट्स हैं जो फर्स्ट टाइम प्रिपेयर कर रहे हैं, आपको सबसे ज्यादा ध्यान देना है literary theory के ऊपर। Literary theory में आपको याद रखना है न्यू क्रिटिसिज्म से ज्यादा क्वेश्चंस के चांसेस हैं, क्योंकि ये ग्रेजुएशन लेवल टेस्ट है। सो यहाँ पे पोस्ट स्ट्रक्चरलिज्म या डीकंस्ट्रक्शन तक के क्वेश्चंस आने के चांसेस ना के बराबर होते हैं। अभी तक आए भी नहीं है पिछले पेपर्स में, लेकिन न्यू क्रिटिसिज्म जरूर देखें, जरूर क्वेश्चन आने के चांसेस हैं। एक चीज मैं आपको और कहना चाहूंगा, जब आप लिटरेरी थ्योरी की प्रिपरेशन करेंगे तो न्यू क्रिटिसिज्म के साथ कुछ स्टूडेंट्स गलती करते हैं। गलती यह है, प्रैक्टिकल क्रिटिसिज्म जिसको आपको अलग से पढ़ना चाहिए, प्रैक्टिकल क्रिटिसिज्म बहुत सारे बच्चे अलग से नहीं पढ़ते हैं। साथ ही साथ बहुत सारे बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं कि न्यू क्रिटिक्स ये कौन है और फॉर्मलिज्म का क्या कनेक्शन है। तो जब आप प्रिपेयर करो तो make sure that literary theory को बहुत अच्छे से समय दो। लिटरेरी थ्योरी में new criticism, formalism, practical criticism क्या है, यहां से शुरुआत होती है थ्योरी की। सबसे ज्यादा क्वेश्चंस बनने के चांसेस होते हैं। 99% स्टूडेंट्स स्टाइलिस्टिक्स पढ़ के ही नहीं जाते। स्टाइलिस्टिक्स का या तो टीचर्स भी कई बार नहीं पढ़ाते, मैं मानता हूं इस चीज को। ये भी आपका इनिशियल थ्योरी से रिलेटेड पोर्शन है जब आप लिटरेरी थ्योरी पढ़ते हैं। अब प्रॉब्लम क्या है, if you want to study literary theory, मान लीजिए आप अपने आप पढ़ना चाहें, तो होता क्या है, एक स्टूडेंट लिटरेरी थ्योरी पढ़ने के लिए वो ज्यादा से ज्यादा मार्केट की कोई बुक उठाएगा या फिर पीटर बेरी से पढ़ेगा। आप एक चीज नोट कीजिएगा, चाहे आप पीटर बेरी से पढ़ें या एन कृष्णा स्वामी या रमन सेल्डन या किसी से भी पढ़ें, इन्होंने इंडिया के कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए लिटरेरी थ्योरी नहीं लिखी है। They have written the authentic text book for the scholars, यानी कि आप इनको पढ़ेंगे तो भी समझ नहीं आएगा। अगर पीटर बेरी की किताब पढ़ने से लिटरेरी थ्योरी सबको समझ में आ जाती तो वन साइडेड रिजल्ट निकलता, कोई भी कहीं से कुछ भी पढ़ता और पास हो जाता। तो थ्योरी में आपको ध्यान ये रखना है कि चाहे आप यहां से पढ़ो चाहे कहीं और से, मेरा सजेशन है 5 से 6 सोर्सेज यूज करना। 5 से 6 सोर्सेज का मतलब यह है कि आप अलग-अलग बुक्स, वेबसाइट्स, यूट्यूब वीडियोस या एक काम और कर सकते हैं, अगर लिटरेरी थ्योरी इजी लैंग्वेज में समझना है, आसान भाषा में, जैसे मैं आप समझा रहा हूं, तो लिटरेरी थ्योरी के साथ आप विनीत पांडे यूट्यूब पर लिख के डाल दीजिए, आपको बहुत सारे मेरे इजी लैंग्वेज के वीडियो मिलेंगे। देखना जरूर, ना समझ में आए तो बहुत सारे और लोगों ने भी मेरा देखा देखी पढ़ाया हुआ है, लेकिन आप सीख सकते हो। थ्योरी पे ज्यादा से ज्यादा टाइम लगाओ। अब थ्योरी पे करना क्या है, देखिए हर लिटरेरी थ्योरी की जो कॉम्प्लेक्स, जो कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर या आइडियाज है, हर जगह पे टर्म्स कॉइन हुई है। आपको देखना है कि लिटरेरी थ्योरी में कितनी टर्म्स हैं। फॉर एग्जाम्पल अपोरिया, एक पेपर में आएगा अपोरिया क्या होता है, सिंपल सी चीज है। एक और क्वेश्चन आ जाएगा, व्हाट इज डायलॉजिज्म।
आपसे पूछा जाएगा व्हाट इज डायलॉजिज्म, अगर आपने डायलॉजिज्म नहीं पढ़ा हुआ है तो आपके मार्क्स वहां चले जाएंगे। या फिर अगर आपसे पूछा जाए कि एक जो पर्टिकुलर थ्योरी का वो, अ, नाम है इंटेंशनल फैलेसी, तो अगर आपसे पूछा जाए अफेक्टिव फैलेसी, इंटेंशनल फैलेसी क्या है, तो आपको इन टर्मिनोलॉजीज को समझना पड़ेगा। हेरसे ऑफ पैराफ्रेजिंग जो है वो क्या है, तो इस तरह के बहुत सारी जो थियोरेटिकल टर्म्स हैं, सप्लीमेंट क्या है, metaphysics of absence and presence क्या है, इंटरपैलेशन क्या चीज होती है, या कौन से वर्ड्स को डिकंस्ट्रक्शन में इरेजर बोला गया है, ट्रेस किसे बोला गया है, ट्रांसेंडेंटल सिग्निफायर क्या होता है, सेल्फ, अ, सेल्फ पोजिशनिंग टर्म किसका है, थिक डिस्क्रिप्शन टर्म किसका है, टेंशन टर्म किसका है। तो जो टर्म्स मैंने आपको अभी 15-20 टर्म्स के नाम लिए, you need to know the terms, उन टर्म्स का मतलब क्या है और उन टर्म्स को देने वाले राइटर्स कौन-कौन से हैं। तो टर्म्स चाहिए, टर्म्स के साथ ऑथर्स या क्रिटिक्स चाहिए, एंड कौन सी बुक्स में कौन से टर्म्स दिए गए हैं। एक टर्म का नाम आएगा, बोलेगा टर्म किसने कॉइन किया, you need to know the author, आपको पता होना चाहिए इम्प्लाइड रीडर किसकी टर्म है। बुक्स के साथ आ जाएगा कि फेमस बुक वर्बल आइकॉन में डब्ल्यू के विम्जैट ने दो टर्म्स कॉइन की थी, कौन-कौन सी। तो लिटरेरी थ्योरी पे आपको इस तरह से पूरा एफर्ट लगाना है, पूरा समय देना है। ज्यादा क्वेश्चंस यहां से होते हैं, नेगेटिव मार्किंग में भी जो स्टूडेंट ट्रैप होते हैं वो इन पर्टिकुलर टॉपिक्स में होते हैं। इसके बाद जो नेक्स्ट टॉपिक आपको कंफ्यूज करता है वो है लिटरेरी क्रिटिसिज्म। देखिए, criticism is a kind of philosophical approach, ये फिलोसफी है, और फिलोसफी का सबसे बड़ा नुकसान ये होता है कि बहुत ही फिलोसफी ऑर्गेनाइज नहीं होती, it is a complete narration. एक नैरेशन चल रहा है, प्लेटो बोलते जा रहा है, बोलते जा रहा है, बोलते जा रहा है, आपको उसमें ढूंढना है कि कहाँ पे माइमेसिस का आइडिया है, कहाँ पे प्लेटो के आइडिया रिपब्लिक के ऊपर है, कहाँ पे प्लेटो फेमिनिस्ट बन जाता है, कहाँ पे प्लेटो एजुकेशनिस्ट है, केव थ्योरी कहाँ पे है, कहाँ पे प्लेटो के विचार poetry के ऊपर आते हैं। इन शॉर्ट दिक्कत ये होती है when the student starts reading the criticism alone, आप फंस जाते हैं कि आपको ये नहीं पता होता एग्जैक्टली क्या पढ़ना है और कहां तक पढ़ना है। मेरा सजेशन है यहाँ पे, अगर आप इनको पढ़ना चाहें, आप कोशिश कीजिए कि बी प्रसाद की एक किताब लेना चाहो तो ले लो, आसान भाषा में है, साथ में बहुत सारे राइटर्स पे इंडिविजुअल पेपर पब्लिश्ड है। मेरा सजेशन है चाहे प्लेटो हो, चाहे एरिस्टोटल, हॉरेस, लॉन्जाइनस, जितने भी नाम आप जानते हो, कोई भी हो, इनके इंडिविजुअल पेपर्स जो है वो बहुत सारे गूगल पे अवेलेबल होते हैं, वहां से पढ़ सकते हो। फ्री अगर आप पढ़ना चाहो तो बहुत सारे मेरे वीडियोस मिल जाएंगे आपको एरिस्टोटल के ऊपर, प्लेटो के ऊपर, हॉरेस के ऊपर। हॉरेस के तो मैंने सारे टर्म्स भी पढ़ा रखे हैं। आप हॉरेस 10 की टर्म्स करके Vineet Pandey करके यूट्यूब पे सर्च करो, आपको हॉरेस का लेक्चर मिल जाएगा मेरा। हॉरेस सबसे टफेस्ट क्रिटिक माना जाता है क्योंकि प्लेटो और एरिस्टोटल के होने के बावजूद उसका अपना ओपिनियन था एक। तो आप इनको या तो इस तरह से पढ़ो या फिर बी प्रसाद की बुक और मल्टीपल पीडीएफ निकाल के आप एक कंपेरेटिव स्टडी करो कि एक पेपर में सिंपल सा क्वेश्चन आ जाएगा, वो ये पूछेंगे कि कौन से राइटर्स या किस तरह की बुक्स को फिलिप सिडनी ने मॉन्ग्रल कहा है। मॉन्ग्रल वर्ड किसके लिए यूज हुआ है? अब आप सोचो मॉन्ग्रल वर्ड जो है, mongrel actually mix breed dog है, तो मॉन्ग्रल जो टर्म है वो मिक्स ब्रीड डॉग के लिए आता है। फिलिप सिडनी ने ये वर्ड यूज किया था उन लोगों के लिए जो ट्रेजेडी और कॉमेडी को मिला के लिखते हैं, ट्रेजिक कॉमेडी। तो इस तरह की चीजें या तो आप मेरे पास भी पढ़ सकते हैं तो ये सब बनी बनाई मिल जाएंगी आपको, या फिर आप जब पढ़ते हैं आइडियाज पे फोकस करो, कॉन्सेप्ट पे फोकस करो। टचस्टोन मेथड क्या होता है, एशियन ड्रामेटिक पोएजी में चार इंटरलोक्यूटर्स हैं, वो कौन-कौन है, उनकी एक्चुअल आइडेंटिटी क्या है, हिस्टोरिकल क्रिटिसिज्म क्या होता है, बायोग्राफिकल क्रिटिसिज्म क्या होता है, ट्रेडिशनल क्रिटिसिज्म क्या होता है। इन सारी चीजों में जाते हुए आपको ये भी देखना पड़ेगा रोमांटिक क्रिटिसिज्म में एप्रिशिएटिव क्रिटिसिज्म क्या होता है। अलॉन्ग विद दिस जो आपको नेक्स्ट पॉइंट पे ध्यान देना है वो है लिंग्विस्टिक्स का। यहां पे बहुत सारे बच्चे गलती करते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल आपको लिंग्विस्टिक्स के अंदर एक चीज याद रखनी है कि आपको लिंग्विस्टिक्स में लैंग्वेज की थ्योरी पे जाना है। अब लैंग्वेज की थ्योरी कौन-कौन सी है, देखो ये सब जो स्टैंडर्ड्स हैं ये इन्होंने नेट के स्टैंडर्ड से डाला हुआ है। द प्रॉब्लम इज कि आप ग्रेजुएशन के स्टूडेंट हैं, आप ग्रेजुएशन बेस पे गेट दे रहे हैं, लिंग्विस्टिक्स का स्टैंडर्ड डाला है। एक सिंपल सी फेमस सी एक लाइन है, colourless green ideas sleep furiously, colourless green ideas sleep furiously. क्या ये लाइन ग्रामेटिकली गलत है? नहीं, ये लाइन ग्रामेटिकली गलत नहीं है, पर इस लाइन का मतलब क्या है? What is the meaning of this line? Colourless green ideas sleep furiously. जी हाँ, ये थ्योरिस्ट की लाइन है, थ्योरिस्ट ने दी है ये प्रूव करने के लिए कि कुछ चीजें ग्रामेटिकली सही हो सकती हैं लेकिन सोशली सही नहीं होती हैं। ये आपको लैंग्वेज थ्योरी का पार्ट है। आपको नॉम चॉम्स्की पढ़ना पड़ेगा, सी के ऑग्डन पढ़ना पड़ेगा, फर्डिनेंड डी सॉश्योर पढ़ना पड़ेगा, इनके साथ साथ सी एस पियर्स की थ्योरी पढ़नी पड़ेगी, प्लस स्टीफन क्रैशन की लैंग्वेज एक्विजिशन थ्योरीज देखनी पड़ेंगी, एफ स्किनर के कॉन्सेप्ट्स आएंगे। लिंग्विस्टिक पोर्शन में बहुत सारे सवाल बनते हैं। लोगोसेंट्रिसिज्म क्या है, फोनोसेंट्रिसिज्म क्या है, then diachronic standard of language क्या है, सिंक्रोनिक स्टैंडर्ड्स ऑफ लैंग्वेज क्या है। ये एक ऐसी जगह है जहां पे बहुत सारे स्टूडेंट्स नेगेटिव मार्किंग के जाल में फंस जाते हैं। अब ध्यान दीजिएगा, गेट के स्ट्रक्चर में आपका बहुत सारा मैथ्स है, बहुत सारा रीजनिंग है। बचे हुए अप्रोक्स 60 क्वेश्चंस में आप इंग्लिश अप्रोच करोगे, जहां पे आपको 40 क्वेश्चंस मिलेंगे। 40 में आपको क्वेश्चन सही करने हैं और कम से कम थ्योरी, क्रिटिसिज्म और लिंग्विस्टिक कल्चर स्टडीज के क्वेश्चन ही आपको 15 से 20 मिलेंगे। यानी कि 20 क्वेश्चन अगर आपके हम माने Indian literature, criticism, British history, तो बाकी के 20 थ्योरी, लिंग्विस्टिक्स, कल्चर स्टडीज यहां से आने वाले हैं। आपको करना क्या है, एक बैलेंस बनाना है। जितना ज्यादा नेगेटिव मार्किंग को हैंडल कर लोगे, जितना अच्छे से इसको हैंडल करोगे, उतना क्वालिफाई होने के चांसेस हैं। लिंग्विस्टिक्स एक ऐसा टॉपिक है जो 1000 में से एक आदमी पढ़ता है, तो वो उसकी परसेंटेज है। तो लिंग्विस्टिक में बहुत सारी बुक्स भी अवेलेबल नहीं होती, और अगर होती हैं तो ग्रेजुएशन के लेवल पे नहीं होती। लिंग्विस्टिक्स एक्चुअली पीजी या फिर पीएचडी लेवल के लिए होता है। तो बहुत सारे बच्चे जो हैं उनको गाइडेंस नहीं है, आइडियाज नहीं मिल पाते। लेकिन चूंकि आईआईटीज का exam है, चूंकि गेट जो exam है आईआईटीज का है और आईआईटीज की अपनी प्लानिंग्स हैं, आईआईटीज ने अनाउंसमेंट भी की थी कि गेट इंग्लिश के बेस, बेस पे अब वो हायरिंग शुरू करेंगे। मेरे अपने बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे हैं जो आईआईटी से पीएचडी कर रहे हैं, आईआईटी से पीएचडी कर रहे हैं, ऐसे मेरे बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं। एमएनआईटी से पीएचडी कर रहे हैं, जहां पे गेट के मार्क्स भी मैटर करते हैं और स्कॉलरशिप भी मिलती है। आईआईटीज में मैंने पर्सनली अपने कुछ स्टूडेंट्स को पीएचडी टॉपिक भी प्रिपेयर करवाए थे, प्रपोजल्स जैसे साइबॉर्ग लिटरेचर पे करवाया था, ह्यूमनॉइड्स पे करवाया था, इलेक्ट्रॉनिक लिटरेचर पे करवाया है, ग्राफिक नॉवेल्स पे करवाया है। तो गेट का स्कोर ना केवल आपको जॉब्स में हेल्प करेगा बल्कि आईआईटी से पीएचडी में हेल्प करेगा। आईआईटी से पीएचडी होना अपने आप में बहुत बड़ी बात है। तो मेक श्योर कि आप अपना एफर्ट लगाएं, क्वालिफाई करें। जितने भी स्टूडेंट्स फर्स्ट टाइम मुझे देख रहे हैं, मैं दो बार गेट क्वालिफाइड हूं, इस बार भी मैंने गेट का फॉर्म भरा है। अगर गेट के exam डेट जो है वो मेरी किसी और इंपॉर्टेंट चीज से क्लैश नहीं करती तो मैं भी गेट exam देने जाऊंगा। मेरा सेंटर शायद सिक्किम है इस बार, क्योंकि मैं एग्जाम्स फॉर्म भरता रहता हूं। तो, अ, सेट exam तो मैंने मिस कर दिया, लेकिन exam शायद मेरा सिक्किम में है। लास्ट मेरा गेट जो था गोवा में था। अगर मैं फ्री रहूंगा तो मैं भी exam देने जाऊंगा। वहां पे मैं भी इस चीज का ध्यान रखता हूं कि चाहे कम आंसर सही हो पर नेगेटिव मार्किंग से बचना है, क्योंकि अगर मैं सोचूंगा मुझे तो सब आता है, ऐसा नहीं है। पर्सनल लाइफ, किसकी शादी कब हुई, किसने पीएचडी कहां से की, ये हमें भी नहीं आता, हम भी मिस करते हैं, गलती करते हैं। तो जितने भी नए स्टूडेंट्स हैं जो पढ़ना चाहते हैं और तैयारी करना चाहते हैं, आपके लिए ये ऑफर है। 20 दिसंबर से हमारा बैच स्टार्ट हुआ था, अब दोबारा से हम एक और डेट दे रहे हैं क्योंकि बहुत सारी क्वेरीज थी और जो मिस हो गई थी। फर्स्ट जनवरी यानी कि साल का पहला दिन, साल का पहला दिन और आपकी नई लाइफ एक साथ स्टार्ट होगी। Crash course GATE exam, fees 5000 है, 8587035827, कंप्लीट वीडियो क्लासेस मिलेंगे आपको। रिपीट कर रहा हूं, क्रैश कोर्सेज में आपको कंप्लीट वीडियो क्लासेस मिलेंगी, ऐसे ही पढ़ाऊंगा। अगर आपको सैंपल्स देखने की मैं कैसा पढ़ाता हूं तो आप, जैसे मैंने आपको बताया हॉरेस वाला वीडियो देख लीजिए या कोई भी देख लो, कोई भी देख लो, ऐसा कोई स्पेशल वीडियो नहीं है जो मैंने सिर्फ सैंपल के लिए बनाया है। कोई भी वीडियो देख लो, अगर आपको लगता है that I understand his style, I understand his language and he is the man who has qualified NET for multiple times, 10 bar NET qualify किया है, 2 बार गेट क्वालिफाई किया है, मल्टीपल स्टेट्स क्वालिफाइड हूं, तो आप क्रैश कोर्स में बहुत ही कम फीस है, 5000 की बहुत ही कम फीस है, आप इसमें ज्वाइन कर सकते हैं। आपको क्रैश कोर्स में गेट की प्रिपरेशन मैं करवाऊंगा। आपको जितने भी लिंग्विस्टिक के टॉपिक्स हैं, लिटरेरी क्रिटिसिज्म के टॉपिक हैं या लिटरेरी थ्योरी के टॉपिक है, ये सारी चीजें आपको मैं करवाऊंगा। इस वीडियो के साथ मैं और वीडियोस भी अभी लेके आने वाला हूं जहां पे मैं आपको कुछ और टॉपिक बताऊंगा, कौन-कौन से टॉपिक आपको जरूर करने हैं। आज अभी से स्टार्ट करो, अपना समय बहुत जरूरी है। स्टार्ट मेकिंग नोट्स, पढ़ना शुरू करो। और अगर हमारे साथ प्रिपेयर करना है, ये रहा आपके सामने UPI number, clearly number mention है, फीस मेंशन है, कुछ नहीं करना, ट्रांजेक्शन करनी है, इसी नंबर पे स्क्रीनशॉट भेजना है, सेम नंबर पे स्क्रीनशॉट भेजना है, नीचे लिखना है my name is this, I want GATE crash course. Maths and reasoning classes are free. आपको हमारे बैच में आने के बाद मैथ्स और रीजनिंग अलग से कहीं नहीं पढ़ना होगा, मैथ्स और रीजनिंग आपको हम पढ़ाएंगे। 5000 के अंदर आपको मैथ्स, रीजनिंग और हाई लेवल English Literature जिसने दो बार गेट क्वालिफाई किया वो पढ़ाएगा। तो आपका टाइम शुरू होता है अब। बाकी जुड़े रहिए चैनल से, मैं और अपडेट्स और वीडियोस आपके पास लेके आता रहूंगा। जब तक आप गेट क्वालिफाई नहीं करते इस तरह की वीडियोस मिलती रहेंगी, तो चैनल को सब्सक्राइब तो जरूर ही कीजिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद।